नमस्कार, आप देख रहे हैं pratapgarh blogs, हम हैं रामकैलाश यादव। krait saanp दो लड़ रहे थे, महज हमारे जो हम सो रहे थे जहाँ पे खाट थी, मात्र तीन फीट की दूरी पर थे <clears throat> और वहाँ लड़ रहे थे। और हमें ये लगभग ढाई बजे रात की बात है। तो कहाँ से आए थे, लास्ट में क्या हुआ, पकड़े गए या मार दिया गया, पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं। वीडियो पर बने रहिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। देखिए, अगर हम बात करते हैं इस सांप का, <clears throat> तो देखने में ऐसा लगा <clears throat> कि एक krait saanp है, क्योंकि काला था और ऊपर सफेद धारी आप देख पाएंगे तस्वीरों में। हमने ये वीडियो बनाया, हमें कैसे पता चला, हम <clears throat> रात में सो रहे थे, <clears throat> लगभग जो है समय की बात की जाए तो ढाई बज रहे थे, रात ढाई बजे। और जैसे ही हम सो ही रहे थे हमें आवाज सुनाई दिया, जैसे कि कहीं घर के अंदर हो तो वहां पर कोई खट खुट आवाज आती है। तो जब लड़ रहे थे वो सांप गिर रहे थे, फिर ऊपर दोनों से लड़ रहे थे, तो अचानक से हमारी आंखें खुल गई। जब आंखें खुली तो हमने जब करवट बदला तो देखा तो दो krait लड़ रहे थे आपस में। <clears throat> हमने देखा तो हमने तो, तो पहचान गए, क्योंकि हम वीडियो पहले भी देखते थे, उनका मुरली वाले हौसला है नाम के हैं चैनल, <clears throat> उस पर काफी चीजें बताई जाती है, जानकारी मिल जाता है कि कौन से सांप कैसे हैं, जो कि भारत का सबसे जहरीला सांप है krait saanp जिसे बोलते हैं। और ये जैसे ही हमारी निगाह पड़ी तो हम उठे, उठते ही एक जो krait था वो बक्सा था, बड़ा का बक्सा जो होता है जिसमें कपड़े वगैरह रखे जाते हैं, बड़ा बक्सा, तो उसके अंदर घुस गया। उसके अंदर घुसने के बाद तो एक तो खड़ा रह गया, जो उसका हम वीडियो आपको दिखा रहे हैं, ये तो खड़ा जैसे कि मतलब एक घुस गया अंदर, तो हमने तुरंत मोबाइल निकाला, तो मैं मोबाइल निकाला, फिर तुरंत हमने उसका वीडियो बनाने लगा। वीडियो आप देख पाएंगे ज्यादा बड़ा भी नहीं है, इतना ही बड़ा वीडियो बन पाया। उसके बाद जो है फिर हमें बहुत भाई डर लगेगा। अब एक krait saanp को क्या है कि बहुत ही जहरीले होते हैं, अगर किसी इंसान को खुदा ना खास्ता किसी को काट ले तो समझ लो कि उसकी जिंदगी दांव पे लग सकती है। तो ऐसे में फिर हमें रात भर नींद नहीं आया, फिर रात भी हम जागते रहे। फिर लगभग पांच बजे लाइट थी हमारे घर में, बल्ब जल रहा था, तभी हमें दिखाई दिया, अन्यथा दिखाई नहीं देता और हमें पता भी नहीं चलता कि हमारे घर में दो krait saanp हैं। जब हम वीडियो बना लिया, उसके बाद वीडियो बनाते समय ही वो वो भी वहीं घुस गया। घुसने के बाद एक आलमारी थी, आलमारी के पीछे दूसरा सांप जाके बैठ गया। वो भी मैं आपको तस्वीरें दिखा रहा हूं, देख लीजिए फोटो में है। और वहां जाके बैठ गया तो हमें तो बहुत डर लगा कि अब हम क्या करें।
और उसके बाद जो है आ कहाँ गए, क्योंकि जिस कमरे में हम सो रहे थे उसका भी दरवाज़ा बंद था। हाँ, लेकिन पीछे साइड से बहुत झील झमाड़ है, बहुत घास है, बड़ी बड़ी घास हैं जो कि दीवार पर चढ़ जाती हैं। तो ऐसा हो, हो सकता है उसी दीवार पे चढ़ के वो जो है अंदर की ओर आ गया होगा और वहाँ से घुसा होगा, लेकिन पता नहीं चला कहाँ से आ गया, क्योंकि जिस कमरे में हम सो रहे हैं वो कमरा भी हम बंद कर रखे थे, दरवाज़ा बंद था और वो जो है वहाँ पर डायरेक्ट आ गया। उसके बाद हम जो है काफ़ी डर गए कि अब हम करें तो क्या करें। उसके बाद क्या हुआ, फिर सुबह हो गया, पाँच बजे लाइट चली गई। फिर हम मोबाइल का टार्च बार कर रखे रहे कि मान लो कहीं दिखाई दे, दिक्कत हो जाए। तो फिर हम जब भी नीचे उतरते थे तो टॉर्च मार के देख लेते थे चारों तरफ, तब उतरते थे। मतलब इतना डर हो गया अंदर हमारे। उसके बाद फिर हम वहाँ सुबह उठ गए, फिर और भी लोगों को बताया तो बोले भाई इसको बुला लीजिए किसी को। तो हम मुरली वाले हौसला जी हैं, उनको हमने फ़ोन लगाया, नंबर उनका दिया रहता है। तो वहाँ पे हमने बात किया, पहले तो बोले ठीक है अपना एड्रेस सेंड कर दीजिए हम आएंगे। फिर हमने एड्रेस भी सेंड किया, फिर एक दो घंटे बाद फिर कॉल किया तो पता लगा कि उनके टीम के लोग उठाए, बोले भैया बहुत दूर आपका घर पड़ रहा है, हम प्रतापगढ़ के रहने वाले हैं। तो बोले आपका दूर, बहुत दूर घर पड़ रहा है, हम वहाँ नहीं आ पाएंगे। तो हम बोले ठीक है नहीं आ पाओगे। तो फिर पूरा दिन वैसे पड़ा रहा। फिर हम जो भी काम थे हमारे, हमने अपने काम को पूरा किया। उसके बाद जो है हम विचार किया कि जो बक्सा है उस बक्से को हटा दिया जाए। तो उस बक्से को हटा करके अब हम दूसरे रूम में शिफ्ट कर दिए, वो भी आप देख लीजिए, यही वो बक्सा है जो आप देख पा रहे हैं। तो इस बक्से को हमने निकाल कर दूसरे जगह पर शिफ्ट कर दिया। और जिस जगह पे सांप आया था ये वही जगह है जहां पर आप देख पा रहे हैं, यही वो जगह है जहां पर बक्सा रखा हुआ था। और ये अलमारी है जहां पर आपको देखने को मिल रहा होगा, इसी अलमारी के जो है नीचे वो हमें दिखा था। और बक्सा जो है हमने यहीं पर था ये बक्सा, तो बक्से को हटा दिया, फिर जगह खाली हो गई। और बक्सा हटाने के बाद जो है सांप हमें नहीं दिखाई दिया। फिर भी उसमें बिल थी, जैसे चूहे के बिल होता है, तो ऐसा हमने सोचा हो सकता है कि बिल के अंदर घुस गए हों। और फिर हमने बक्से को हटा करके उसको पूरा साफ किया, जो भी कचरा वगैरह था। फिर उसको हमने जो भी बिल थी उसको मैंने मून भी दिया, बंद कर दिया। आ, फिर लेकिन पता नहीं चला वो कहाँ चले गए। ऐसा भी हो सकता है कि दीवार के उस तरफ से आएंगे, आए होंगे, तो इसकी वजह से जो है हो सकता है कि वो लोग यहाँ आ गए होंगे। और बहरहाल जो भी दीवार थी उसमें भी एक होता है जिसमें जगह हो तो बन जाता है, जिसमें उसको बना, घर बनाते समय उसमें लगाया जाता है बल्ली वगैरह, जैसे पटरी लगाकर उस पर चढ़ के दीवार जुड़ाई करते हैं, तो वो जो है लगा हुआ था। तो इसके लिए ऐसा हो सकता है कि उस दीवार में के उसके अंदर से आ गए होंगे पीछे से, और हो सकता है जैसे पीछे से आए हैं उसी तरह से वो चले भी गए होंगे उसी साइड से। फिर जो है कई दिनों तक हमें, अभी आज दो तीन दिन हो गया है, तो हमें ऐसा डर से एक बना रहता है कि कहीं ऐसा ना हो। फिर हम जिस बिस्तर पर खाट पर सो रहे थे, फिर हमने उस खाट को भी पूरा अच्छी तरह से टॉर्च मार करके पूरा जो है जांच पड़ताल किया, कहीं ऐसा ना कि ये बिस्तर में घुस जाए, क्योंकि जो krait होते हैं अधिकतर बिस्तर में भी घुस जाते हैं, लेकिन जैसे ही दबाव पड़ेगा वो आपको काट लेगा। तो इससे क्या है कि दिक्कत हो सकता है। तो हमने पूरा जो भी कपड़ा था, पूरा कपड़े को हमने टॉर्च मार करके देखा और हमें दिखाई ही नहीं दिया, कहीं नहीं दिखाई दिया, पता ही नहीं चला वो गया कहाँ krait. अब कुछ भी हो सकता है, हो सकता है हमारे उस घर में से दूसरे घर में चला गया होगा, दूसरा रूम होगा, क्योंकि घर हमारा प्लास्टर नहीं है, नीचे कच्ची मिट्टी है, मिट्टी वगैरह है, इसके लिए हो सकता है जो चूहे होते हैं वो बिल कर जाते हैं। और सांप अधिकतर देखने को मिलता है कि चूहे के बिल में ही रहते हैं, और सांप वहीं पर अधिकतर आपको देखने को मिलेंगे जहां पर चूहे ज्यादा होते हैं। ये चूहे को भी शिकार करते हैं, लेकिन ये नहीं समझ में आया दोनों जोड़े थे तो यहाँ पर लड़ना एक मतलब अचानक से दिखाई देना एक डर से लगने लगा। अभी भी डर बना रहता है, जब भी हम वहां जाते हैं पहले नीचे खाट के नीचे बिस्तर पर आगे पीछे कुल ढूंढते हैं, लेकिन कहीं दिखाई नहीं दिए। तो इसी तरह से जो है आप लोग भी अपने घर के आसपास सफाई रखें, घर में बहुत ज़्यादा कूड़ा कबाड़ ना रखें जिस घर में है, और आपके आसपास भी जो है झील झंखार नहीं होना चाहिए, नहीं तो इससे भी दिक्कत समस्या हो सकती है। तो ये सांप जो है आप देख ही लिए होंगे। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, मन में सवाल है तो कमेंट करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।